एक नगर के बाहर जंगल में कोई साधु आकर ठहरा। संत की ख्याति नगर में फैली तो लोग आकर मिलने लगे, प्रवचनों का दौर शुरू हो गया। संत की ख्याति दिन रात दूर दूर तक फैलने लगी। लोग दिन भर संत को घेरे रहते और एक चोर भी दूर से छिपकर उनका प्रवचन सुनता था। रात को चोरी करता और दिन में लोगों से छिपने के लिए जंगल में आ जाता था। वह रोज सुनता कि संत लोगों से कहते हैं कि सत्य बोलिए, सत्य की सदा विजय होती है और जो सत्य बोलता है उसकी जिंदगी सहज हो जाती है। एक दिन चोर से रहा नहीं गया। लोगों के जाने के बाद उसने अकेले में साधु से पूछा, आप रोजाना कहते हैं सत्य बोलना चाहिए, उससे लाभ होता है, लेकिन मैं सत्य कैसे बोल सकता हूं? संत ने पूछा, तुम कौन हो भाई? चोर ने कहा, मैं एक चोर हूं। संत ने कहा, तो क्या हुआ, सत्य का लाभ सबको मिलता है, तुम आजमा कर देख लो। चोर ने निर्णय लिया, आज चोरी करते समय सभी से सच बोलूंगा, देखता हूं क्या फायदा मिलता है। उस रात चोरी करने के लिए चोर राजमहल में पहुंच गया। महल के मुख्य दरवाजे पर पहुंचते ही उसने देखा दो सिपाही खड़े हैं और सिपाहियों ने उसे रोका, ए, किधर जा रहा है और कौन है तू? चोर ने निडरता से कहा, चोर हूं, चोरी करने जा रहा हूं। तो सिपाहियों ने सोचा, ये चोर तो ऐसा नहीं बोल सकता, यह राज दरबार का कोई खास मंत्री हो सकता है जो रोकने पर नाराज होकर ऐसा कह रहा है। तो सिपाहियों ने उसे बिना पूछताछ के भीतर जाने दे दिया। चोर का आत्मविश्वास और बढ़ गया। वह महल में पहुंच गया और महल के दास दासियों ने भी रोका। चोर फिर सत्य बोला कि मैं चोर हूं, चोरी करने आया हूं। दास दासियों ने भी उसे वही सोचकर जाने दिया जो सिपाहियों ने सोचा कि राजा का कोई खास दरबारी होगा, पूछने पर नाराज होकर ऐसा बोल रहा है। अब तो चोर का विश्वास सातवें आसमान पर पहुंच गया। जिससे मिलता उससे ही कहता कि मैं चोर हूं। बस पहुंच गया महल के भीतर। कुछ कीमती सामान उठाया, सोने के आभूषण, पात्र इत्यादि, और बाहर की ओर चल दिया। जाते समय रानी ने देख लिया कि राजा के आभूषण लेकर कोई आदमी जा रहा है। उसने पूछा कि कौन हो तुम और राजा के आभूषण लेकर कहां जा रहे हो? चोर फिर सच बोल पड़ा कि मैं चोर हूं, चोरी करके ले जा रहा हूं। तो रानी सोच में पड़ गई कि भला कोई चोर ऐसे कैसे बोल सकता है, जरूर कोई अद्भुत आदमी है और उसके चेहरे पर तो कोई भय भी नहीं है।
रानी ने सोचा कि महाराज ने ही इसे आभूषण कुछ अच्छा काम करने पर भेंट स्वरूप पुरस्कार के रूप में दिए होंगे, और रानी ने भी चोर को जाने दिया। जाते जाते राजा से भी उसका सामना हो गया और राजा ने पूछा कि मेरे आभूषण लेकर तुम कहां जा रहे हो और कौन हो तुम? चोर फिर बोला, मैं चोर हूं, चोरी करने आया हूं। तो राजा उसकी सीधी बात सुनकर मुस्कुराए और राजा ने सोचा कि रानी ने इसको भेंट दी होगी, कोई नेक और खरा इंसान मालूम होता है। राजा ने उसे कुछ नहीं पूछा, बल्कि एक सेवक को बुलाकर सहायता के लिए वो सेवक उसके साथ में दे दिया और सेवक सामान उठाकर उसे आदर सहित महल के बाहर तक छोड़ गया। अब तो चोर के आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उसने सोचा, झूठ बोल बोल कर मैंने जीवन के कितने दिन चोरी करने में बर्बाद कर दिए। अगर चोरी करके सच बोलने पर परमात्मा इतना साथ देता है तो फिर अच्छे कर्म करने पर तो जीवन कितना आनंद से भर जाएगा। चोर को सत्य की शक्ति का अनुभव हुआ और वो एक सच्चा इंसान बन गया। सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, और जाके हृदय सांच है ताके हृदय आप। सत्य का मतलब अग्नि, अग्नि जैसा, यथावत जैसा है वैसा, कोई दिखावा नहीं, निश्चल, बच्चे के जैसा, सरल, अनावृत, खुला हुआ, प्रकट। और सत्य वो है जो निडर है, नग्न है, जैसे आदम और स्त्री की पतित होने के पूर्व की अवस्था। इसके विपरीत असत्य एक दिखावा है, आडंबर है, छिपाना है और लीपापोती करना है, वास्तविकता को ढकना है। कबीर कहते हैं, सच से बड़ा कोई तप नहीं है, कोई सिद्धि नहीं है, और झूठ से बड़ा कोई पाप नहीं है। जिसके हृदय में सत्य है उसके हृदय में साक्षात ईश्वर विराजते हैं। सत्य की शक्ति ने प्रभु ईसा को मृत्यु पर विजय प्रदान की। प्रियो, याद रखें, जिसे जीने की कला आती है उसे मरने की कला भी आती है। ईसा ने कहा, परमपिता मुझसे प्रेम करता है क्योंकि मैं अपना प्राण देता हूं कि फिर उसे प्राप्त करूं। कोई मेरे प्राण मुझसे नहीं लेता, कोई मेरे प्राण मुझसे छीन नहीं रहा है, वरन स्वयं मैं अपने प्राण दे रहा हूं। मुझे अपना प्राण देने का अधिकार है और उसे पुनः लेने का अधिकार भी। यह आज्ञा मुझे अपने पिता से प्राप्त हुई है। एक सत्य है और दूसरा परम सत्य। सब कुछ उस परम सत्य की परिक्रमा कर रहा है।
चलती चक्की देख के दिया कबीरा रोए, और दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। कबीरदास कहते हैं चलती चक्की, संसार की चक्की को देख के, आसमान और धरती ये चक्की को देखकर कबीरदास जी रो दिए और उनके अनुभव हुआ कि इसके बीच में तो कोई बचता नहीं है, सब कुछ नष्ट हो जाता है। और फिर कबीरदास जी एक आशा देखे और कहते हैं, चक्की चक्की सब कहें, कीली कहे ना कोए, और जो कीली से सट जाए ते बाल न बांका होए, ते बाल न बांका होए। दौ इमो पुरुषो लोके क्षरः च अक्षरः एव च, क्षरा सर्वाणि भूतानि कूटस्थो अक्षर उच्यते। जीव दो प्रकार के होते हैं, क्षर तथा अक्षर। भौतिक जगत में प्रत्येक जीव क्षर होता है और आध्यात्मिक जगत में प्रत्येक जीव अक्षर कहलाता है। उत्तमः पुरुषः तु अन्यः परमात्मा इति उदाहृतः, यो लोकत्रयम अविषय विभीर्ति अव्यय ईश्वरः। इन दोनों के अतिरिक्त एक परम पुरुष परमात्मा है जो साक्षात अविनाशी भगवान है और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके उनका पालन कर रहा है। पतमुस द्वीप पर ईसा ने यूहन्ना को दर्शन दिया और कहा, भयभीत न हो, प्रथम और अंतिम मैं हूं। मैं जीवित हूं, मैं मर गया था, परंतु अब युगान युग जीवित हूं। मृत्यु और अधोलोक की कुंजियां मेरे पास हैं। प्रियो, मृत्युंजयम प्रभु यीशु का ये पुनरुत्थान जो दिवस है, ईस्टर है, ये आपको बहुत आशीर्वाद प्रदान करे, आपके जीवन में बहुत सारी आशीषें लाएं। जितनी भी चीज़ें आपके जीवन में मृत हैं, खोई हुई हैं, टूटी हुई हैं, रेस्टोर हो जाएं। प्रभु यीशु कहते हैं, पुनरुत्थान और जीवन मैं हूँ, जो मुझ पर विश्वास करता है वह कभी नहीं मरेगा। प्रभु आपको खूब आशीर्वाद दें और आप उसकी अगाध आशीषों से परिपूर्ण होते चले जाएं। Have a blessed Easter. धन्यवाद।